और इस बीच एक बड़ी खबर जहां केंद्री मन्प्री आरजुन मेगवाल की बिकनेट दौरे को लेकर एक व्यक्ती ने शिकायत की है बिकनेट निवासी सत्पाल अरोडा ने जिला कलेक्टर को शिकायती पत्र लिखा है और कहा है कि रेड जोन से आने वाले मन्प्री जी को कौरिंटीन क्यों नहीं किया गया सत्पाल अरोडा ने एक आर्टियाई भी लगाई है और शिकायत में सवाल उठाए है कि आम आदमी के लिए ही सारे नियम क्यों है वहीं इस मामले पर अरजुन मेगवाल कैम्प का भी बयान आया है मेगवाल कैम्प का कहना है कि कोरोना से जुड़ी व्यवसाओं को जाचना भी जरूरी है जनप्रतिनिधियों की पहली जिम्मेदारी है कि कोरोना संकट में उन तक मदद पहुँचे दिल्ली में भी मानकों का ध्यान रखा गया था सनिटाइजर, मास्क, सहित, WHO गाइडलाइन्स का पालन किया गया तो केंद्री मंत्री आरजुन में एकवाल की बिकनेर दौरे को लेकर एक शक्स की तरफ से शिकायत की गई है बिकनेर निवासी सत्पाल अरोडा ने जिला कलेक्टर को शिकायती पत्र लिखा है और कहा है कि रेड जोन से आने वाले मंत्री जी को पॉरेंटीन क्यों नहीं किया गया इसको लिकर एक आर्टी आई भी लगाई गई है शिकायत में सवाल उठाए गए हैं कि आम आदमी के लिए ही सारे नियम क्यों बनाए गए है अलाकि इस पर मेगवाल कैम का भी बयान सामया चुका है मेगवाल कैम का कहना है कि कोरोना से जुड़ी ववस्थाओं को जाचना भी जरूरी है कि वहाँ नियमों का पालन हो रहा है या नहीं सोशल डिस्टेंसिंग का ध्यान रखा जा रहा है या नहीं ये जिम्मेदारी जनप्रतिनिधियों की है और क्या सही तरीके से मदद आम लोगों तक पहुँच पा रही है दिल्ली में भी मानकों का ध्यान रखा गया था और सैनिटाइजर मास्क सहित डबरू अर्चो काईडलाइन्स का पालन किया गया ये अपनी सफाई दी गई है क्याम की तरब से